So hello friends, welcome to our channel study key. आज की इस video में मैं Salvatore Story का important question with answer Hindi में एक्सप्लेन करूंगा। सो फ्रेंड्स, video स्टार्ट करते हैं। Question number one, why could Salvatore not marry his fiancee? इस क्वेश्चन में हमको ये बताना है कि Salvatore ने अपने मंगेतर से शादी क्यों नहीं की। आंसर, Salvatore एक खुशनुमा और खूबसूरत नौजवान था। उसके पास एक आकर्षक चेहरा और देखभाल कर रही आंखें थी। वह एक बहुत सुंदर लड़की के प्यार में पड़ा था जो ग्रैंड मरीना पर रहती है। उसकी आंखें फॉरेस्ट पूल की जैसे थी और वो खुद को सीजर्स के बेटी की तरह रखती थी। लेकिन वे शादी नहीं कर सकते थे क्योंकि आवश्यकता के अनुसार Salvatore ने अपनी मिलिट्री सर्विस पूरी नहीं की थी। Salvatore ने भारी मन से आइलैंड को छोड़ दिया और वह किंग विक्टर इमैनुअल की नौसेना में एक सेलर का जॉब करने लगा। अपनी सैन्य सेवा के दौरान Salvatore बीमार पड़ गया। वह महीनों तक अस्पताल में रहा। जब उन्हें अस्पताल से निकाला गया तो यह बताया गया कि वह आगे की सैन्य सेवा के लिए अनफिट हैं। यह खबर Salvatore के मंगेतर तक भी पहुंची। जब Salvatore वापस आया तो वह अपने मंगेतर से मिला। उसकी मंगेतर ने उसे स्पष्ट रूप से बताया कि उन्होंने उसकी बीमारी और इस तथ्य के बारे में सुना है कि वह फिर कभी भी ठीक नहीं होगा। उसने उसे कहा कि उन्होंने फैसला ले लिया है, वह ऐसे व्यक्ति से शादी नहीं करेगी जो कभी भी पुरुष की तरह काम करने के लिए मजबूत नहीं हो सकता। इस प्रकार Salvatore ने अपने मंगेतर से शादी नहीं की। Question number two, why was Salvatore rendered unfit for further military service? इस क्वेश्चन में हमको ये बताना है कि Salvatore को आगे की सैन्य सेवा के लिए अनफिट क्यों कर दिया गया। आंसर, Salvatore उस सुंदर लड़की से अपनी सगाई के बाद बहुत खुश था जिससे वह बहुत प्यार करता था। लड़की भी उसे बहुत प्यार करती थी, लेकिन आवश्यकता के अनुसार वे तब तक शादी नहीं कर सकते थे जब तक Salvatore अपनी मिलिट्री सर्विस पूरी नहीं कर लेता। Salvatore ने किंग विक्टर इमैनुअल की नौसेना में एक सेलर बनने के लिए आइलैंड छोड़ दिया। लेकिन Salvatore जब आइलैंड छोड़ रहा था तब वो बहुत दुखी था क्योंकि वो अपने मंगेतर से जुदा हो रहा था, लेकिन उसके पास कोई विकल्प नहीं था। अपनी सेवा के दौरान Salvatore स्पेजिया, वेनिस, बैरी और अंत में चीन का दौरा किया। चीन में वह कुछ रहस्यमय बीमारी से बीमार पड़ गया। उन्हें महीनों तक अस्पताल में रखना पड़ा। Salvatore ने इसे धैर्य से समझा। तब उन्हें पता चला कि यह रहमेटिज्म का एक रूप था जिसने उन्हें आगे की सेवा के लिए अनफिट बना दिया था। उन्हें इस निर्देश के साथ अस्पताल से छुट्टी दे दी गई कि वह अपनी सैन्य सेवा जारी रखने के लिए उपयुक्त नहीं है। Salvatore खुश हो गया। उसे लगा कि अब वह अपने घर वापस जा सकता है और अपने लव से मिल सकता है।
Question number three, which quality of Salvatore's appeals you most, why? इस क्वेश्चन में हमको ये बताना है कि Salvatore का कौन सा गुण आपको सबसे अधिक आकर्षित करता है और क्यों। आंसर, Salvatore कहानी का मेन कैरेक्टर है जिसके पास एक खुशनुमा चेहरा है और वो बहुत दयालु भी है और एक हार्ड वर्किंग मैन भी है। वह एक सुंदरता का अवतार है और उसकी सबसे दुर्लभ गुणवत्ता किसी के लिए भी कामना कर सकती है। यह उनकी अच्छाई है और इसी भलाई के कारण रीडर्स को वह सबसे ज़्यादा आकर्षित करते हैं। Salvatore एक साधारण इटालियन मछुआरा है, लेकिन वह अपनी अच्छाई के कारण रीडर्स का ध्यान आकर्षित करता है। रीडर्स को समझाने के लिए यह गुण वास्तव में महत्वपूर्ण और दिलचस्प है। जब उसकी प्रेमिका उसे स्पष्ट रूप से कहती है कि वह उससे शादी नहीं कर सकती है क्योंकि वह एक आदमी की तरह काम करने के लिए अब स्ट्रांग नहीं है, तो वह उसे सहमत होने के लिए मजबूर नहीं करता है, पर वह बहुत दुखी हो जाता है। लेकिन वह लड़की को कभी भी दोष नहीं देता है। वह जानता है कि कोई भी लड़की एक ऐसे आदमी से शादी नहीं कर सकती है जो मेहनत करने में और उसका समर्थन करने में सक्षम ना हो। वह कभी भी उसका शिकायत नहीं करता और वह बाद में अपने माँ से गले लगकर रोने लगता है। उसकी अच्छाई का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि वह उस लड़की के बारे में कभी भी कड़ा शब्द नहीं बोलता है। Salvatore की अच्छाई इस तथ्य में निहित है कि वह अपनी भावनाओं में किसी को भी पकड़ सकता है। अच्छाई के अलावा Salvatore में अन्य गुण भी हैं। वह मेहनती, दयालु और अच्छा व्यवहार का है, लेकिन वह अपनी भलाई के लिए सभी को आकर्षित करता है। उसकी अच्छाई उसे एक तरफ सभी के लिए सहन करती है। कोई आश्चर्य नहीं है कि जब तक कहानी समाप्त होती है तब तक Salvatore अपनी पत्नी, बच्चों और संपत्ति के साथ एक अच्छा जीवन व्यतीत करता है। Question number four, who was Assunta, why did Salvatore agree to marry her? इस क्वेश्चन में हमको ये बताना है कि असंता कौन है और क्यों Salvatore उससे शादी करने के लिए सहमत हो गया। आंसर, असंता एक 24 या 25 वर्षीय कुंवारी महिला थी जो Salvatore से प्यार करती थी। जब Salvatore के मंगेतर ने उसे शादी करने से इनकार कर दिया तब Salvatore तब Salvatore दिल से टूट गया था, लेकिन उसने लड़की के खिलाफ कोई शब्द नहीं बोला। वह दुखी रहा लेकिन अपने दुख को किसी से साझा नहीं किया। Salvatore की माँ ने उसे असंता के बारे में बताया। उन्होंने कहा कि असंता उससे प्यार करती है और वह उससे शादी करने के लिए तैयार भी है। उन्होंने सोचा कि असंता के पास थोड़े पैसे हैं, अगर Salvatore ने उससे शादी की तो वह उसे अपनी खुद की एक नाव खरीद कर दे सकती है और वे एक अंगूर का बगीचा भी ले सकते हैं। एकमात्र बाधा यह थी कि वह Salvatore को एक डेविल की तरह बदसूरत लगती थी। Salvatore लड़की से अच्छे तरीके से मिला। जब वह वापस आया तो उसने अपनी माँ से कहा कि वह उससे शादी करने के लिए तैयार है। इस प्रकार उसने असंता से शादी की जो उससे उम्र में बड़ी भी लग रही थी।
Question number five, what role does Assunta play in the life of Salvatore? इस क्वेश्चन में हमको ये बताना है कि Salvatore के जीवन में असंता की क्या भूमिका है। आंसर, Salvatore के जीवन में असंता की भूमिका एक संतुलनकारी की थी। यह वह है जो अपने जीवन में सामान्य स्थिति लाता है। हालांकि वह बदसूरत थी, फिर भी उसके पास एक सुंदर दिल है। जिस सुंदर लड़की को Salvatore बहुत पसंद करता था, जब उससे ब्रेकअप हुआ तब वह दुखी रहने लगा। अपनी माँ के सुझाव पर वह असंता से मिला और उससे शादी करने के लिए सहमत हो गया। जब असंता Salvatore के जीवन में आई तब उसके जीवन में एक बदलाव आया। असंता सुंदर नहीं थी, लेकिन उसका दिल अच्छा था। वह बहुत व्यवहारिक थी। वह पूरी तरह से Salvatore के लिए समर्पित थी। जल्द ही उनके बच्चे हुए। यह कठिन जीवन था, फिर भी Salvatore और उसकी पत्नी ने इसे सहन करने के योग्य बनाया। उस पैसे से जो असंता के पास थे, उन्होंने एक नाव और एक अंगूर का बगीचा खरीदा था। यहाँ वे अपने दो बेटों के साथ खुशी से रहते थे, जिन्हें Salvatore बहुत पसंद करता था। इस प्रकार हम देखते हैं कि असंता ने एक ऐसे व्यक्ति को स्वीकार कर लिया जिसे दूसरी लड़की ने अस्वीकार कर दिया था, और Salvatore के जीवन में उसकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण थी। Question number six, Salvatore lived a hard life as a fisherman. Did his illness stand in his way? इस क्वेश्चन में हमको ये बताना है कि Salvatore एक मछुआरे के रूप में एक कठिन जीवन जीता है। क्या उसकी बीमारी उसके रास्ते में खड़ी थी? आंसर, असंता और उनकी शादी के बाद Salvatore और उनकी पत्नी एक छोटे से सफ़ेद धुले घर में बस गए। यह एक अंगूर के बगीचे में था। Salvatore अब एक बड़ा लंबा और चौड़ा कर्कश साथी था। उनके पास अपनी एक नाव थी और Salvatore मछली पकड़ने के सीजन में कड़ी मेहनत करता था। हर शाम वह अपने भाई के साथ मछली पकड़ने वाले मैदान के लिए नाव में बैठ जाता था। वह छः से सात मील की दूरी कवर करता था। यहाँ वे प्रॉफिटेबल कटल फिश को पकड़ने के लिए रात बिताते थे। फिर वे पकड़े हुए मछलियों को बेचने के लिए नाव पर नेपल्स जाते थे। बाकी समय में Salvatore ने अंगूर के बगीचे में कड़ी मेहनत की, जब तक कि गर्मी ने उसे मजबूर न कर दिया हो रेस्ट करने के लिए। आमतौर पर उनकी बीमारी उनके रास्ते में नहीं खड़ी थी, लेकिन जब भी उनकी गठिया उन्हें कड़ी मेहनत करने से रोकती थी तो वह सिगरेट पीने वाले समुद्र तट के बारे में झूठ बोलते थे। दर्द के बावजूद जो उनके अंगों को मरोड़ती थी, वह दूसरों से विनम्रता और धीरे से बात करते थे। हैरानी की बात है, जब विदेशी समुद्र में स्नान करने के लिए आते थे तब वो कमेंट करते थे कि ये इटालियन मछुआरे बहुत आलसी हैं।
Question number seven, the beauty of a man is defined not by his inner characteristic but by his inner world. How far is this statement is true in the case of Salvatore? इस क्वेश्चन में हमको ये बताना है कि मनुष्य की सुंदरता उसकी आंतरिक विशेषताओं से नहीं बल्कि उसकी आंतरिक दुनिया से परिभाषित होती है। Salvatore के मामले में यह कथन कितना सही है? आंसर, Salvatore एक बहुत सुखद, हार्ड वर्किंग, नेक और दयालु मछुआरा है। उसके पास आंतरिक दुनिया की सुंदरता भरपूर है। पंद्रह साल के एक लड़के के रूप में उसके पास एक खुशनुमा चेहरा है, हंसता हुआ मुंह और देखभाल कर रही आंखें हैं। वह अपने पिता की मदद करता है जो एक अंगूर के बगीचे के मालिक हैं। वह अपने दो छोटे भाइयों के लिए एक नर्स के रूप में भी काम करता है। जब Salvatore सैन्य सेवा से लौटता है और अपने मंगेतर द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाता है तो वह उसे कोई भी दोष नहीं देता है। यहाँ हम उसके चरित्र की सुंदरता का पता लगाते हैं। हालांकि वह उदास होकर मुस्कुराता है, लेकिन लड़की के बारे में एक कठोर शब्द भी नहीं बोलता है जिससे वह बहुत प्यार करता था। शादी के बाद Salvatore अपनी पत्नी के साथ खुश रहता है। उसके पास उसके पास सबसे खूबसूरत उसकी अच्छाई है, उसकी मैनर है। इनर वर्ल्ड की यह सुंदरता उसे रीडर्स तक पहुंचाती है। सो फ्रेंड्स, अगर video आपको पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. और हाँ, अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना हो तो आप हमको Instagram पर फॉलो कर लीजिए, मैं वहाँ पर सबका रिप्लाई दूंगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है।